तो वेलकम टू अगेन इन ओमकर मॉनिटर तो आज हम बात करने वाले एक और नए सिरीज जिसका नाम है दिप प्रोडूसर और वह लॉंच हुच की है लुट पर तो आज हम उसका रिविव करने वाले तो चलिए ज्यादा वक्त ना जाया करते हुए शुरू करते हुए आज क दिप प्रोडूसर रिविव वाली इस वीडियो को सो फ्रेंड इसमें सबसे पहले जो फिल्म इंडेस्ट के सबसे पहले प्रोडूसर है और उनकी बारे में यहाँ पर कुछ कहानी को लिखा गाया है इस तरह के से सो फ्रेंड उसके घर एक लड़किया थी ऑडिशन के देती है अपने पुलिस इंस्पेक्टर शिंदे को जो सुनी चड्डा का काफी अच्छा घना मित्र होता है जस लाइक सनी विंटर के भाशा मैंने आज बोल दी सो इस तरह के से यहाँ पर कंप्लेंट कर देती है और जो शिंदे है वो दूसरे दिन सुनी चड्डा से आकर म अब यहारी मतलब उल्जन वाली कहानी वहाँ पर रचा लेते हैं और यहाँ पर सनी चड्डा कहता है शिंदे अपने दोस्त को पिज्जा अभी इस फैसले को तू भी में डाले और जो चाहिए उसे वह दे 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 शू एक दिन शिंदे उस लटकी को सनी चड्डा के घर ले और जो शिंदे है उसके मन में भी लालाच के लड़ू फूट रहे होते हैं और वह कहता है कि ठीक है चलो में दे दे दो लेकिन नहीं आप ऑसरी चड्डा नहीं कहते हैं और दोनों में अन्बन हो जाती है और जो शिंदे इस्पेक्टर है वह सोन्या को शान्त करने के पूर गोल्ड beill जूना पाच करोड का पाच करूड का गोल्ड स्वोँ दिनगाना चाहता है और इसले को कहा अपने दोस्ट में फ़ोन करता है और वाँ से एयरपोर्ट पर मांग वालने और एयरपोर्ट से को श्णा राने का काम करता है हमारा शिंदे लेकिन हैं शंदे ने सहले सोने के पीछे उनों ने जू तसकरी की ती वह थी कोकें ट्रुक्स की तसकरी जийा दोस्तों बिल्कुल सई सुना आपने इस में इतना चूतिया पना दिखाया गया है क्या बताया आपको कि इसने चुटिया गिरी से सोने के बदले 10 करोड के उन्होंने ड्रक्स मांग लिए और शिंदे को कुछ पता भी ने चला आप तो आपके मन में एक सवाल आया होगा कि अगर ड्रक्स मांग लिए चाहता था तो वो शिंदे को डायरिकली कहे कर मांग सकता था इसके जो पूरी जो स्टोरी है और उसने सिंदे को ऐसा क्यों नहीं बताया यह आपको पता होग अगर नहीं पता है तो आप लोगा आप पर वि झाल झाल